Hello students, Margdarshan for Commerce में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है accounting equation part 5। जिन्होंने पार्ट 1 नहीं देखा वो पार्ट 1 जाके जरूर देखें। पार्ट 1 पे मैंने बताया है कि asset is equal to capital plus liability, ये फॉर्मूला अकाउंट्स में आया कहाँ से है। यहाँ पर मैंने एक, मैंने एक प्रॉपर एग्जाम्पल भी दिया है, ठीक है। अब पार्ट 2 में फिर मैंने बताया कि accounting equation का क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व कैसे करते हैं। पार्ट 3 से हम लोग का क्या चल रहा है, पार्ट 3 से चल रहा है कि जितना भी यूनिक यूनिक टाइप का ट्रांजेक्शन है, जितना भी यूनिक ट्रांजेक्शन है और जो हार्ड ट्रांजेक्शन है, वो सारा ट्रांजेक्शन को, जितना भी उसमें ट्रिक छुपा हुआ है, वो सारा ट्रांजेक्शन को हम तोड़ तोड़ करके बता रहे हैं, ताकि accounting equation से कोई भी क्वेश्चन आए, किसी तरह का भी क्वेश्चन आए, तो आप हर प्रकार का क्वेश्चन को सॉल्व कर पाइए, ठीक है। तो Part 5 में भी यही करेंगे, ये शायद इसका लास्ट वीडियो होगा, तो बने रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये यूनिक ट्रांजेक्शन 13 है, ठीक है। पहले ट्रांजेक्शन को sold goods worth 10,000 at profit of 20% to Ram. Goods कितना का हम लोग सोल्ड किए, कितना वर्थ का, 10,000 का, कितना का प्रॉफिट में, 20,000 का, किसको, राम को। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए, तो जैसे राम लिखा हुआ है, ये राम को देखते ही क्या पता चल जाएगा कि जो गुड्स है वो क्रेडिट में सेल हुआ है, कैश में नहीं। कैश में होता है, यहाँ पर कैश साफ साफ लिखा होता। तो इधर देखिए कैश कॉलम में तो कुछ रहेगा नहीं, ये तो खाली रहेगा, यानी कि गुड्स कॉलम से हम लोग गुड्स कितना का माइनस होगा, 10,000 का। गुड्स जो है हम लोग का 10,000 का माइनस हो जाएगा। अब इधर देखिए कैपिटल प्लस लायबिलिटी में जरा ध्यान से देखिए। अच्छा हाँ, इधर एक बताओ, अब क्योंकि ये क्रेडिट में सेल हुआ है तो इधर एक, एक और कॉलम भी तो बनेगा डेटर का, बनेगा कि नहीं। गुड्स जो है क्रेडिट में सेल हुआ है तो वो डेटर का एक और कॉलम बनेगा। तो डेटर में अमाउंट कितना होगा, गुड्स का वैल्यू तो 10,000 रुपया है, उसको हम लोग बेचे हैं 20% का प्रॉफिट में, तो वो 20% का प्रॉफिट में तो राम को बेचने समय ये इसी में ऐड हो गया होगा, तो कितना का, 10,000, अब 20% उसका, 20% इसका 2,000 होगा, यानी कि जो डेटर होगा वो कितना का कॉलम होगा, 12,000 का कॉलम होगा, ठीक है। क्योंकि गुड्स जो है क्रेडिट में सेल हुआ है तो यहाँ पर हम लोग डेटर कॉलम बनाते हैं और उस पर जितना भी सेल हुआ प्रॉफिट के साथ यहाँ पर हम लोग लिखते हैं। अब हम लोग का प्रॉफिट कितना हुआ, प्रॉफिट हुआ है 2000, हम आपको पहले ही बताए हैं। लॉस और एक्सपेंस होगा तो कैपिटल से माइनस होगा, और अगर कुछ प्रॉफिट होगा तो वो कैपिटल में जाकर के ऐड हो जाएगा। यहाँ पर वो प्रॉफिट हो रहा है कितना का, 2000 का, ये 20% प्रॉफिट, तो यानी कि हम लोग का कैपिटल साइड में दो हज़ार रुपया प्रॉफिट पे दिखेगा। अब accounting equation को मैच कराइए तो इधर प्लस दो हज़ार रुपये हो जाएगा और इधर दो हज़ार रुपया, यानी कि ये मैच कर गया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये चौथा ट्रांजैक्शन देखिए, ये चौथा ट्रांजैक्शन थोड़ा यूनिक टाइप से है, क्यों हमको बताएंगे। Charge interest on capital ten percent for the year, for the year at one lakh, यानी कि दस परसेंट एक लाख पे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल चार्ज करने बोल रहा है। देखिए इसको सॉल्व करने के लिए ना ये यूनिक इसलिए हो जाता है क्योंकि ये आपका सिलेबस पे है ही नहीं, ये आपका ट्वेल्व का पोर्शन है ये इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। ठीक है, तो आपको पहले डिटेल में समझाना पड़ेगा कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल होता कैसे है और उसमें हम लोग क्या करते हैं। ठीक है, accounting equation में, accounting equation में इसका हम लोग ट्रीटमेंट करते क्या है। देखिए जब इंटरेस्ट ऑन कैपिटल चार्ज करने बोलता है ना दस परसेंट के हिसाब से मान लीजिए, तो कैश डेटर कॉलम ये एसेट साइड कुछ बनाने का जरूरत ही नहीं पड़ता है। कैपिटल प्लस लायबिलिटी साइड में, इधर एसेट साइड छोड़ दीजिए, कैपिटल प्लस लायबिलिटी साइड में दस परसेंट एक लाख कितना होगा, दस हजार होगा ना। यहां पर हम लोग क्या करते हैं, कैपिटल में सॉरी आठ हजार लिख रहे हैं, कैपिटल में दस हजार ऐड करते हैं और इसी कैपिटल से दस हजार माइनस कर देते हैं। अब देखिए accounting equation आपका ये जीरो हो गया और इधर तो जीरो था ही। अब आप बोलिएगा कि ये कैसा इक्वेशन, अब बोलिएगा कि ये किस तरह का ट्रीटमेंट हुआ कि कैपिटल साइड में ही आप दस हज़ार ऐड किए और कैपिटल साइड से ही दस हज़ार माइनस कर लिए। तो देखिए हम आपको बोले, पहले भी बोले कि ये जो आपको पोर्शन है ना ये आपका क्लास ट्वेल्व का है, इसको हम एकदम शॉर्ट में, जितना शॉर्ट में हो सके आपको हम समझाने का कोशिश करते हैं। ठीक है, देखिए इंटरेस्ट ऑन कैपिटल होता क्या है। मान लीजिए ये राम है, ठीक है, ये राम है, राम अपना बिजनेस में एक लाख रुपया कैपिटल इन्वेस्ट किया था। ठीक, अब बिजनेस जो है उसका जो बिजनेस है वो बिजनेस जो है नेट प्रॉफिट अर्न की मान के चलिए साल भर में बीस हजार रुपया। ठीक है, अब ऑनर को ना जब पार्टनरशिप पढ़िएगा तो उसमें हम लोग पार्टनरशिप डीड बनाते हैं जिसमें यह बोला जाता है कि जो पार्टनर है, ये जो पार्टनर है यह राम, अगर ये एक लाख रुपए पे किया है तो पार्टनरशिप में लिखा हुआ है कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आप दस परसेंट के हिसाब से पे कीजिए तो इसका दस परसेंट कितना हो जाएगा, तो दस हज़ार। यानी कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल तो पहले आप समझ लीजिए कि हम लोग निकाले हैं दस हज़ार रुपया। ठीक, तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हम लोग कितना निकाले, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकाले दस हज़ार रुपया। अब देखिए वो एग्रीमेंट बोलता ये है कि जो पार्टनर यानी कि जो ऑनर बिजनेस में जो पैसा लगाया है उस पैसा पे जब बिजनेस प्रॉफिट अर्न कर ले, जब बिजनेस नेट प्रॉफिट अर्न कर ले तो उस प्रॉफिट से उसको आप इंटरेस्ट पे कीजिए। किस लिए? इस एक लाख रुपए के लिए। तो ये जो नेट प्रॉफिट बीस हजार रुपया है, इसी से हम लोग निकाल करके दस हजार रुपया पार्टनर का, पार्टनर को पे करते हैं। ठीक, यानी कि एक लाख रुपये वो बिजनेस में इन्वेस्ट किया था, इसका दस परसेंट हम लोग दस हजार निकालें और जो नेट प्रॉफिट आएगा बिजनेस में उससे हम लोग ये दस हजार रुपये पे करेंगे। तो अब सवाल है कि सर ये फिर ऐड और माइनस क्यों हो जाता है? तो देखिए, बिजनेस में जब ये इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पे करने जाइएगा तो कहाँ से पे कीजिएगा? प्रॉफिट से। यानी कि अगर आपको दस हजार रुपये पे करना है तो बिजनेस में आपको पहले दस हजार रुपये प्रॉफिट अर्न करना पड़ेगा, तभी ना पे कीजिएगा। तो जब कुछ प्रॉफिट होता है तो क्या होता है, कैपिटल में दस हजार रुपये वो ऐड होता है। अब वो माइनस क्यों हो रहा है? अब देखिए, बुक्स ऑफ अकाउंट्स में ना हम लोग को दिखाना पड़ता है कि हम लोग इस बीस हजार का किए क्या है। तो ये बीस हजार तो पार्टनर को चला जाएगा, यानी कि बीस हजार को छोड़िए, सिर्फ आप दस हजार फोकस कीजिए, यानी कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के तौर पे ये दस हजार रुपया पार्टनर को चला जाएगा, यानी कि ऑनर को। तो क्या हुआ, दस हजार रुपया अगर ये पार्टनर को मिलता है तो प्रॉफिट तो भले हुआ बिजनेस में, लेकिन इसी प्रॉफिट को आप पे कर दिए पार्टनर को। तो एक बात बताइए, प्रॉफिट जब अर्न किए तो यहाँ तो आप प्लस में दिखा दिए दस हजार। अब देखिए, अब वो माइनस क्यों हो रहा है? क्योंकि इसी प्रॉफिट से आपको पार्टनर को पे करना पड़ रहा है, पार्टनर को पे करना पड़ता है, इसलिए ये दस हजार रुपये यहाँ से वो माइनस हो जाता है। और प्लस होने का एक कारण ये भी है कि ये जो प्रॉफिट है ना, वो एक्चुअली बिजनेस से थोड़ी ना आउट हो रहा है, वो बिजनेस में ही रहता है। पर हम लोग को बुक्स ऑफ अकाउंट्स में हर ट्रांजेक्शन को दिखाना पड़ता है कि इतना पहले तो नेट प्रॉफिट अर्न किए और उसके बाद उस नेट प्रॉफिट को हम लोग पार्टनर में कैसे बांट दिए। तो जब अर्न किए तो वो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल में दस हज़ार दिखा, और उसके बाद जब आप पार्टनर को जब पे किए, ऑनर को जब पे किए तो वो माइनस हो जाएगा। यानी कि आसान भाषा में बिजनेस में कोई इफेक्ट नहीं पड़ा इस ट्रांजेक्शन से, ठीक है। यानी कि इस ट्रांजेक्शन से इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पे करने से क्या हुआ, ये बिजनेस में ही आया और बिजनेस में ही रह गया। बुक केवल हुआ क्या यहाँ पर, इस ट्रांजेक्शन में केवल बुक्स ऑफ अकाउंट्स में एंट्री पास करने के लिए, सिर्फ बुक्स ऑफ अकाउंट्स में एंट्री को दिखाने के लिए, सिर्फ हम लोग को जो एंट्री दिखाना पड़ा कि दस हजार रुपये नेट प्रॉफिट कमाए और उसके बाद दस हजार पार्टनर को डिस्ट्रीब्यूट कर दिए, इसलिए ये ऐसा होता है कि दस हजार आया और दस हजार चला गया, बस। यानी कि इसका इस क्वेश्चन में कोई असर नहीं पड़ता है। तो ये है आपका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल।
देखिए, ये क्वेश्चन, ये ट्रांजैक्शन 15 देखिए, ट्रांजैक्शन 15 क्या है? Goods return 5000 as defective which is sold off 10,000 for 12,000। यानी कि इधर जो आप गुड्स सोल्ड किए थे, ये जो आप गुड्स सोल्ड किए थे राम को, वो आपको 5000 का गुड्स जो है रिटर्न कर दे रहा है, क्यों? डिफेक्टिव बोल करके, ठीक है। तो अब इसका ट्रां-, इसका अब हम लोग ट्रीटमेंट कैसे करेंगे, एकदम जरा ध्यान से देखिएगा, काफ़ी क्या, क्योंकि इसमें थोड़ा मेहनत लगेगा, ठीक है। सबसे पहले देखिए, गुड्स रिटर्न हुआ है तो जो राम है वो क्या था, यहाँ पर 12,000 का डेटर था, तो डेटर से जितना को गुड्स रिटर्न किया उससे तो हम लोग पहले माइनस कर देंगे। तो देखिए डेटर से हम लोग 5,000 का गुड्स माइनस कर दिए, ठीक। अब इसका बुक्स ऑफ अकाउंट्स में और कहाँ कहाँ असर पड़ेगा, सो देखिए, देखिए बुक्स ऑफ अकाउंट्स में एक तो ये डेटर का 5,000 माइनस हो गया। अब ये जो सेल हुआ था, ये जो 5,000 था, ये जब आप उसको सेल किए थे, इस पे आप उसमें twenty percent profit, 20% का प्रॉफिट ऐड किए थे तब सेल किए थे, यानी कि इसमें 20% प्रॉफिट ऐड है। अब हम लोग को गुड्स माइनस करना है, तो गुड्स हम लोग यहाँ से 5,000 माइनस नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि यहाँ पर 20% प्रॉफिट पे था, और जो गुड्स का कॉलम होता है ना, इस पे हम लोग केवल कॉस्ट वैल्यू पे दिखाते हैं, सेल वैल्यू पे नहीं, कॉस्ट वैल्यू पे दिखाते हैं। तो हम लोग को इस 5,000 का कॉस्ट वैल्यू निकालना पड़ेगा, सेल वैल्यू नहीं। तो देखिए कॉस्ट वैल्यू निकलेगा कैसे, जब 12,000 का सेल किए थे तो उसका कॉस्टिंग कितना था, 10,000, यहाँ पर देखिए है ना, और यहाँ लिखा हुआ अभी क्वेश्चन में, जब 12,000 का सेल किए थे उस 12,000 का कॉस्ट कितना था, 10,000 रुपया। अब हम लोग को 5,000 का सेल वैल्यू दिया हुआ है, तो देखिए सिंपल सा अर्थमेटिक फॉर्मूला लगाएँगे, यानी जिसको हम लोग यूनिटरी मेथड ही बोलते हैं। तो कॉस्ट पर सेल निकालने के लिए कॉस्ट से सेल डिवाइड कर दिए, ठीक है, और कॉस्ट से सेल डिवाइड कर दिए और इंटू 5000 कर दिए, तो इससे क्या होगा, इससे हम लोग का कॉस्ट वैल्यू निकाल आएगा, कितना का, 5,000 का, 5,000 का कॉस्ट वैल्यू निकाल आएगा। इस तरह कीजिएगा तो ठीक है। तो ये कितना हो गया, ये हो गया आपका 4167, ये आपका कॉस्ट वैल्यू हो गया, सेल वैल्यू नहीं, कॉस्ट वैल्यू। तो यहाँ से 4167 गुड्स हम लोग का वापस, वापस आ जाएगा, यानी कि वो ऐड हो जाएगा, माइनस नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सेल्स क्योंकि यहाँ पर वो सेल्स रिटर्न कर रहा है, ठीक है, जो हम लोग उसको बेचे थे वो गुड्स हम लोग का बिजनेस में वापस आ रहा है, इसलिए ये गुड्स यहाँ पर कॉस्ट वैल्यू पे 4167 दिखेगा, ठीक है। तो देखिए accounting equation मिलाइए, तो accounting equation मिलाइएगा। अच्छा अब एक बात और, अब क्योंकि ये कहाँ से आया, ये देखिए इसको जब हम लोग सेल किए थे तो क्या था, ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट पे सेल किए थे, तो यानी कि जो प्रॉफिट पहले हुआ था अब वो हम लोग का प्रॉफिट रहा नहीं। अब वो प्रॉफिट रहा नहीं तो हम लोग को अपना बिजनेस से जितना का प्रॉफिट नहीं रहा उतना को माइनस करना पड़ेगा। तो ये निकले कैसे, देखिए पाँच हज़ार का सेल वैल्यू था और कॉस्ट वैल्यू हम लोग अभी निकालें फोर वन सिक्स सेवन, तो पाँच हज़ार में फोर वन सिक्स सेवन माइनस कर दिए तो कितना हो गया एट हंड्रेड थर्टी थ्री, यानी कि ये हम लोग का बिजनेस का लॉस हो गया। ठीक है, एक बार पूरा दोबारा समझा देते हैं, जरा गौर से देखिए। देखिए सेल वैल्यू वो हम लोग को सेल्स रिटर्न कर रहा है, यानी कि जो पाँच हज़ार का वो हम लोग को सामान वापस कर रहा है, इस पाँच हज़ार को हम लोग बीस हज़ार का प्रॉफिट पे सेल किए थे, यानी कि ये पाँच हज़ार क्या हो गया, ये पाँच हज़ार हो गया सेल वैल्यू। इस सेल वैल्यू का हम लोग को कॉस्ट निकालना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि जो गुड्स का जो कॉलम होता है ये कॉस्ट वैल्यू पे रहता है, डेटर पे तो सेल वैल्यू रहता है, इसलिए यहाँ पर पाँच हज़ार पूरा हम लोग माइनस कर दिए, लेकिन ये जो गुड्स है ये कॉस्ट वैल्यू पे होता है। तो कॉस्ट वैल्यू निकालने के लिए हम लोग यूनिटरी मेथड को अप्लाई किए कि जब बारह हज़ार में सेल किए थे तो उसका दस हज़ार कॉस्ट था, तो पाँच हज़ार सेल वैल्यू का कॉस्ट कितना होगा, तो ये हम लोग पाँच हज़ार का सेल का कॉस्ट वैल्यू निकालें, ये है फोर वन सिक्स सेवन। और जब इतना निकल आया तो यहाँ से हम लोग उसको वापस ऐड हो गया, फोर वन सिक्स सेवन का गुड्स वापस आ गया। अब ये कॉस्टिंग था, इसको जब हम लोग सेल किए थे, सेल किए थे तो प्रॉफिट अर्न किए थे, तो वो प्रॉफिट तो अब हम लोग का रहा नहीं क्योंकि बिजनेस में वो गुड्स वापस आ गया, इसलिए पाँच हज़ार से फोर वन सिक्स सेवन जब माइनस कर दिए तो इतना जो प्रॉफिट पहले अर्न किए थे अब वो बिजनेस से वापस माइनस हो जाएगा। ठीक है, तो ये है ट्रांजेक्शन। चलिए आगे बढ़ते हैं, लास्ट ट्रांजेक्शन है bad debt of rupees one thousand. हम लोग को बैड डेट का मतलब क्या होता है, बैड डेट का सीधा सीधा मतलब होता है कि ये लॉस हो गया है, यानी कि इसको इस तरह समझिए कि मान के चलिए आप राम को, हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल है, राम को दस हज़ार का गुड्स सोल्ड किए थे क्रेडिट में। अब ये दस हज़ार रुपये हम लोग को, ये दस हज़ार में से एक हज़ार रुपया मिलने वाला नहीं है, ये यानी कि डूब गया। ठीक है, तो ये जब डूब गया तो इसका ट्रीटमेंट कैसे करते हैं हम लोग, डेटर साइड में, ये पेन चल नहीं रहा, हम लोग डेटर साइड में, ये डेटर हो गया, हम लोग डेटर साइड में क्योंकि ये क्रेडिट सेल हुआ है तो कितना का बैड डेट हो रहा है, एक हज़ार का, तो डेटर साइड में एक हज़ार हम लोग माइनस कर देते हैं, और इधर कैपिटल प्लस लायबिलिटी वाला साइड में किससे माइनस करेंगे, कैपिटल से एक हज़ार माइनस कर देंगे। क्यों? क्योंकि ये सीधा सीधा लॉस है, ये डायरेक्ट लॉस है। कोई किसी को आप कर्ज में दस हज़ार का सामान दिए थे, क्रेडिट में सेल किए थे, अब वो किसी कारण से आपको नौ हज़ार ही पे करेगा, एक हज़ार रुपये वो पे नहीं करने वाला है। तो एक हज़ार रुपये क्या है, वो एक हज़ार सीधा सीधा आपका लॉस ही हो गया। इसलिए उसको हम लोग कैपिटल से एक हज़ार रुपया लॉस कर देंगे और इधर डेटर से लॉस कर देंगे, फिर आपका accounting equation मैच कर जाएगा। तो आज के लिए इतना ही स्टूडेंट्स। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।